कहानी की शुरुआत में ही हम फुग्गा नाम के एक आईआईटीयन को देखते हैं, जो कि लंदन में एक टेड टॉक में स्पीच दे रहे थे और फुग्गा अपने टीचर आनंद कुमार के बारे में कहते हैं और आनंद कुमार से मिलने के बाद उनकी लाइफ कैसे चेंज हो गई है इसके बारे में बताते हैं। इसके बाद हम फ्लैशबैक में कहानी को देखते हैं, जहाँ पर हम आनंद कुमार के स्टूडेंट लाइफ को देखते हैं। वो एक लोअर क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे, लेकिन वो एक जीनियस थे और एक लोकल कंपटीशन में जीतने के लिए एक मिनिस्टर श्रीराम सिंह आनंद की बहुत तारीफ करते हैं और आनंद को वादा करते हैं कि अगर कभी भी आनंद को उसके पढ़ाई के लिए कोई भी मदद चाहिए होगा तो वो उसकी मदद करेंगे। और इसके बाद हम देखते हैं कि आनंद अपने पेरेंट्स और बड़े भाई के साथ रहता था और आनंद के पिता एक पोस्ट ऑफिस में काम करते थे। दूसरी तरफ आनंद की एक गर्लफ्रेंड भी थी जिसका नाम था सुप्रिया और सुप्रिया एक हायर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती थी, इसीलिए आनंद और सुप्रिया के रिश्ते को मानना सुप्रिया के पिता के लिए थोड़ा मुश्किल था। लेकिन सुप्रिया कहती है कि अगर आनंद को एक अच्छी नौकरी मिल जाएगी तो वो अपने पापा को मना लेगी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आनंद खुद भी बहुत बड़ा कुछ करना चाहता था और वो मैथ्स को लेकर ही अपने करियर में आगे बढ़ना चाहता था। इसके बाद हम देखते हैं कि आनंद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के लाइब्रेरी में जाया करता था और वहाँ पे एक फॉरेन मैथ जर्नल से प्रॉब्लम सॉल्व किया करता था। लेकिन एक दिन उस लाइब्रेरी के लाइब्रेरियन आनंद को देख लेते हैं और उसे कहते हैं कि आनंद का यहाँ पर आकर पढ़ने का कोई हक नहीं है। आनंद उन्हें समझाता तो है कि शिक्षा पर सबका हक होता है, लेकिन वो आनंद की कोई भी बात नहीं सुनते और उसे वहाँ से चले जाने के लिए कहते हैं। इसके बाद आनंद काफी दुखी हो जाता है, लेकिन उसी यूनिवर्सिटी में काम करने वाले एक आदमी आनंद को कहते हैं कि अगर आनंद इसी फॉरेन जर्नल में अपनी कोई आर्टिकल पब्लिश करवाएगा तो उसे सारी जिंदगी इस जर्नल को फ्री में यूज करने का मौका मिलेगा। इसके बाद आनंद बहुत मेहनत करके इसी जर्नल से एक मैथमेटिक्स के प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, जो कि आज तक कोई भी सॉल्व नहीं कर पाया। और इसके बाद वो इसी सोल्यूशन को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी पोस्ट करना चाहता था और इसीलिए अपने पिता से मिलने के लिए वो पोस्ट ऑफिस आता है, जहाँ पर उसे अपने पिता की एक बात बहुत अच्छी लगती है कि आजकल राजा का बेटा राजा नहीं बनता, बल्कि जो हकदार है वही राजा बनता है। और इस बात से आनंद बहुत इंस्पायर्ड होता है। और इसके बाद ही हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज से प्रोफेसर रिचर्ड आनंद के इस लेटर को रिसीव करते हैं और वो भी कहते हैं कि आनंद एक मैथमेटिशियन जीनियस है, इसीलिए वो आनंद को उनके साथ काम करने के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज बुलाते हैं, जो सुनकर आनंद और उसके परिवार बहुत खुश होते हैं और आनंद के परिवार आनंद को पूरी तरीके से सपोर्ट करते हैं। लेकिन उन लोगों के पास इतने पैसे नहीं थे कि आनंद इंग्लैंड जा सके, इसीलिए आनंद और उसके पिता उसे मिनिस्टर श्रीराम सिंह के पास मदद के लिए जाते हैं, क्योंकि उन्होंने ही एक बार आनंद को कहा था कि वो उन लोगों की हर तरीके से मदद करेंगे। लेकिन जब वो लोग वहाँ पर पहुँचते हैं तो श्री राम का एक अलग ही रूप उन्हें देखने के लिए मिलता है।
और वहाँ से हताश होके वो लोग वापस आ जाते हैं और वो सब सोचते ही है कि कैसे आनंद को वो लोग इंग्लैंड भेज सके और उन्हें बैंक से लोन भी नहीं मिलता। इसके बाद एक दिन रात को आनंद के पिता को हार्ट अटैक होता है और सही वक्त पर हॉस्पिटल ना ले जाने की वजह से उनकी मौत हो जाती है और आनंद के पिता की मौत से उनका पूरा परिवार टूट जाता है। और इसके बाद आनंद तय करता है कि उसे इंग्लैंड नहीं जाना और अपने पिता के मौत के बाद वो अपने परिवार को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए पूरे शहर में घूम घूम के पापड़ बेचा करता था। और इसके बाद इसी दौरान एक दिन आनंद की मुलाकात लल्लन सिंह नाम के एक आदमी के साथ होती है और लल्लन सिंह मिनिस्टर श्रीराम सिंह के साथ ही काम करता था और आनंद को उन्होंने इससे पहले भी देखा था। और इसके बाद लल्लन सिंह आनंद को कहते हैं कि आनंद बहुत ही काबिल है और ऐसे पापड़ बेचना उसका काम नहीं। और लल्लन सिंह आनंद को कहते हैं कि वो एक कोचिंग सेंटर चलाते हैं आईआईटी के स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करने के लिए। और अगर आनंद उनके कोचिंग में एज अ टीचर ज्वाइन करेगा तो ये उनके कोचिंग के लिए और आनंद के लिए दोनों के लिए ही अच्छा होगा। और इस बात से आनंद बहुत ही खुश हो जाता है और वो लल्लन सिंह के साथ एक्सीलेंस कोचिंग सेंटर में ज्वाइन करता है, जिससे कि इस कोचिंग में और भी ज़्यादा स्टूडेंट्स आने लगते हैं और आनंद उन सबको बहुत ही अच्छे से पढ़ाता है, जिससे कि इस कोचिंग का नाम और भी ज़्यादा बड़ा होता है और आनंद की फाइनेंशियल कंडीशन भी अच्छी होने लगती है, जिसके बाद सुप्रिया के साथ उसकी शादी भी तय हो जाती है। और इसी तरह से सब कुछ अच्छा ही चल रहा था। लेकिन एक दिन आनंद देखता है कि एक स्टूडेंट के पास पैसे कम होने की वजह से उसकी एडमिशन कोचिंग सेंटर में नहीं होती है, जो बात देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है। इसके बाद आनंद की मुलाकात एक गरीब स्टूडेंट से होती है जो कि आईआईटी एग्जाम की प्रिपरेशन खुद ही कर रहा था, क्योंकि उसके पास कोचिंग क्लासेस के लिए पैसे नहीं थे। और ये सब कुछ देखकर आनंद को बहुत बुरा लगता है और उसे अपने पिता की वही बात याद आती है कि राजा का बेटा राजा नहीं बल्कि जो काबिल है उसे ही राजा बनना चाहिए। और आनंद तय करता है कि वो इन गरीब लेकिन होशियार बच्चों के लिए अब कुछ करेगा, इसीलिए वो लल्लन सिंह की कोचिंग की नौकरी छोड़ देता है और अपना खुद का एक कोचिंग खोलने का फैसला लेता है, जहाँ पर वो गरीब लेकिन काबिल बच्चों को पढ़ाएगा और उन्हें आईआईटी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करेगा। जिस बात के वजह से उसके घर में यहाँ तक कि सुप्रिया के साथ उसके रिलेशनशिप में भी फर्क पड़ता है। और सुप्रिया आनंद को कहती है कि अब उन लोगों का रिश्ता नहीं हो सकता क्योंकि उसके पिता उन लोगों के रिश्ते के लिए नहीं मानेंगे और सुप्रिया उसे छोड़कर चली जाती है। लेकिन आनंद अपने फैसले से नहीं मुकरता और वो अपने कोचिंग क्लासेस शुरू करने का काम करता है और जिन बच्चों को वो अपने कोचिंग में पढ़ाएगा उनके लिए वो एक जगह का भी इंतजाम करता है जहाँ पर वो रह सके और ये सब कुछ वो उन स्टूडेंट्स के लिए फ्री में ही करेगा। और वो पूरे शहर में पैम्पलेट्स बांटता है जिससे कि सबको उसके कोचिंग क्लासेस के बारे में पता चले। और ये सारे पैम्पलेट्स सारे गरीब और मजदूर लोगों के बच्चे देखते हैं और उनके अंदर हिम्मत आती है कुछ बनने का, कुछ करने का। और इसके बाद देखा जाता है कि आनंद कुमार की कोचिंग क्लासेस में पढ़ने के लिए बहुत ही दूर दूर से बच्चे मुश्किलें तय करके पहुंचते हैं। लेकिन आनंद कुमार के कोचिंग क्लासेस में सिर्फ तीस बच्चों को ही पढ़ाने का जगह था, इसीलिए आनंद इन सब में चुनकर तीस बच्चों को ही सिलेक्ट करता है और बाकियों को कहता है कि अगले साल कोशिश करे। इसके बाद आनंद मन लगाकर इन बच्चों को पढ़ाता है और उन्हें सारी चीजें बहुत ही आसान तरीके से समझाने की कोशिश करता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लल्लन सिंह आनंद के इस फैसले से बिल्कुल भी खुश नहीं थे और वो आनंद से बार-बार मिलते हैं और उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं कि वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो गलत है और आनंद को उनके कोचिंग सेंटर में ही वापस आना चाहिए। लेकिन आनंद उनकी बातों पर ध्यान नहीं देता। यहाँ तक कि लल्लन सिंह ये भी कहते हैं कि इन बच्चों को वह अपने कोचिंग सेंटर में एक अलग से क्लास दे देंगे, लेकिन आनंद को उनके कोचिंग के बच्चों को भी पढ़ाना पड़ेगा। लेकिन आनंद इसके लिए भी नहीं मानते। दूसरी तरफ लल्लन सिंह के कोचिंग सेंटर में जो स्टूडेंट्स थे उनके पेरेंट्स काफी गुस्सा थे, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों को आनंद कुमार से पढ़ाने के लिए ही बहुत सारे पैसे दिए थे। लेकिन अब आनंद कुमार ही जब नहीं है तब उनका पैसा यहाँ पर बर्बाद होगा, इसीलिए वो लल्लन सिंह पर दबाव डालते हैं और इन सारी बातों से लल्लन सिंह भी काफी गुस्सा हो जाते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आनंद के पास भी धीरे-धीरे उसका सेव किया हुआ पैसा खत्म हो रहा था और वो भी काफी परेशानी में आ जाता है कि अब वो इन बच्चों का खाने पीने का इंतजाम और इनके पढ़ाई के लिए जो किताबों की जरूरत पड़ेगी उन सब का इंतजाम कैसे कर पाएगा। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि आनंद के पास जो बच्चे पढ़ते हैं वो काफी होशियार और होनहार है। इतने ही कम वक्त में वो काफी कुछ सीख भी गए थे और उन लोगों की यही कोशिश देखकर आनंद भी काफी इंस्पायर्ड होते हैं और वो भी पैसों का इंतजाम करने के लिए लग जाते हैं। तो दूसरी तरफ लल्लन सिंह आनंद से एक आखिरी बार बात करते हैं और उन्हें पता था कि आनंद को पैसों की जरूरत है और वो आनंद को चैलेंज करते हैं कि आनंद के बच्चे और उनके कोचिंग क्लासेस के बच्चों के बीच क्यों ना एक एग्जाम हो और इस एग्जाम में जिस कोचिंग के बच्चे कम मार्क्स लेकर आएंगे वो कोचिंग बंद हो जाएगा और अगर आनंद के बच्चे इस एग्जाम में अच्छे करेंगे तो उनकी पढ़ाई की और सारी जिम्मेदारियां लल्लन सिंह खुद उठा लेगा और आनंद भी इसके लिए मान जाता है। और एग्जाम होती है और जब रिजल्ट्स आते हैं तो देखा जाता है कि आनंद के स्टूडेंट्स के मुकाबले लल्लन सिंह के कोचिंग के स्टूडेंट्स ज्यादा मार्क्स लेकर आते हैं और जो बात जानकर आनंद और उनके स्टूडेंट्स काफी हैरान होते हैं। इसके बाद देखा जाता है कि जिस दिन इस रिजल्ट्स का अनाउंसमेंट होने वाला था उस दिन आईएएस ऑफिसर पुरुषोत्तम अपनी पत्नी के साथ वहां पर आते हैं और उनकी पत्नी कोई और नहीं बल्कि सुप्रिया थी और सुप्रिया और आनंद एक दूसरे को देखकर बहुत हैरान होते हैं। इसके बाद लल्लन सिंह सबके सामने ये कहते हैं कि आनंद ये चैलेंज हार गए हैं, इसीलिए अब आनंद के कोचिंग सेंटर को बंद करना पड़ेगा और आनंद अब उनके कोचिंग सेंटर में वापस आएंगे। लेकिन ये देखा जाता है कि जिस डॉक्यूमेंट पर आनंद ने एग्जाम से पहले साइन किया था वो डॉक्यूमेंट ललन सिंह सबमिट नहीं कर पाते, जिसके वजह से ये साबित नहीं होता कि आनंद ने ऐसा कोई चैलेंज लिया भी था। इसीलिए आनंद अपने कोचिंग सेंटर कंटिन्यू करते हैं। इसके बाद देखा जाता है कि दरअसल सुप्रिया और उसके पति आईएएस पुरुषोत्तम ने ही उन डॉक्यूमेंट्स को गायब किया था, क्योंकि सुप्रिया को ये समझ में आ रहा था कि आनंद कितना नेक काम कर रहा है और वो सही है, और इसीलिए उसने और उसके पति ने आनंद की मदद की थी। इसके बाद आनंद अपने स्टूडेंट्स को पूछते हैं, क्या एग्जाम पेपर्स में क्वेश्चंस इतने मुश्किल थे कि वो लोग अच्छा नहीं कर पाए? और उनके स्टूडेंट्स कहते हैं कि क्वेश्चंस तो वो सब जानते थे, लेकिन उनके अंदर एक अलग ही डर था, क्योंकि वो लोग बहुत बड़े-बड़े लोगों के बच्चों के साथ कम्पीट कर रहे थे और उन्हें बहुत डर लग रहा था। और ये बातें सुनकर आनंद समझ जाते हैं और उनका यही डर निकालने के लिए वो एक प्लान बनाते हैं। इसके बाद एक दिन वो लोग लल्लन सिंह के कोचिंग के बाहर ही इंग्लिश में एक प्ले करेंगे और इनमें से कोई भी स्टूडेंट अगर चूकेगा तो उसे आनंद पढ़ाना बंद कर देंगे। और इसके बाद देखा जाता है कि ये सारे स्टूडेंट्स एक मूवी का एक सीन प्ले कर रहे थे और सभी टूटी फूटी इंग्लिश में ही बात कर रहे थे और उन्हें घेर कर बाकी बहुत से लोग वहाँ पर आ जाते हैं। पहले तो सभी उन लोगों का मजाक उड़ाते थे, लेकिन आनंद के स्टूडेंट हार नहीं मानते और वह अपना काम करते रहते हैं। और आखिर में देखा जाता है कि लल्लन सिंह के कोचिंग के स्टूडेंट्स जो कि काफ़ी अमीर और बड़े घर से थे, वो सब भी आनंद के स्टूडेंट्स के साथ एकजुट होकर उनका साथ देते हैं और इसके बाद वो सब एक साथ होली भी खेलते हैं, जिसके बाद आनंद के स्टूडेंट्स के मन से इंग्लिश का डर और ऐसे बड़े-बड़े लोगों के साथ होने का डर धीरे-धीरे ख़त्म होता है। और आनंद जो काम कर रहा था इसमें आनंद के भाई और उनकी माँ दोनों ही आनंद के साथ थे और वो दोनों आनंद की बहुत मदद करते हैं। दूसरी तरफ लल्लन सिंह आनंद पर बहुत गुस्सा थे और उसके वजह से उन लोगों के कोचिंग सेंटर पर जो असर पड़ रहा था वो वो लोग बर्दाश्त नहीं कर पाते। इसीलिए वो लोग तय करते हैं कि वो आनंद और उनके स्टूडेंट्स को ही इस दुनिया से हटा देंगे, जिसके वजह से वो लोग कोई भी एग्जाम ही नहीं दे पाएंगे। और इसके बाद देखा जाता है कि लल्लन सिंह के भेजे हुए दो गुंडे आनंद को मारने के लिए आते हैं और आनंद बुरी तरीके से जख्मी हो जाते हैं। इसके बाद किसी तरीके से आनंद के भाई उन्हें हॉस्पिटल लेकर आते हैं, लेकिन खतरा अभी तक टला नहीं था क्योंकि लल्लन सिंह के बहुत सारे आदमी उन लोगों पर हमला करने के लिए आते हैं। और आनंद को ऑपरेशन थिएटर में ले जाने से पहले आनंद अपने स्टूडेंट्स को कहते हैं कि आज तक उन्होंने इन लोगों को जो कुछ भी पढ़ाया था उस पढ़ाई का इस्तेमाल करने का वक्त अब आ गया है और आनंद के सारे स्टूडेंट्स एक साथ मिलकर दिमाग लगाकर इन गुंडों के साथ मुकाबला करते हैं और उनकी पढ़ाई में जो सारी चीज़ें उन लोगों ने सीखी थी वो उस सीख का ही इस्तेमाल करते हैं और देखा जाता है कि वो लोग इन गुंडों को हरा देते हैं। इसके बाद देखा जाता है कि आनंद धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं और फिर कुछ दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं कि आनंद के सारे स्टूडेंट्स आईआईटी एग्ज़ाम देते हैं और जिस दिन रिजल्ट्स आने वाले थे उस दिन सारे स्टूडेंट्स काफ़ी परेशान थे, लेकिन आनंद उन लोगों को हौसला देते हैं। और इसके बाद देखा जाता है कि आनंद के कोचिंग के तीस स्टूडेंट्स में से सभी ने ही आईआईटी एग्ज़ाम क्रैक कर लिया था और ये बात जानकर आनंद दंग रह जाते हैं और सारे स्टूडेंट्स खुशी से आनंद को घेर लेते हैं। और इसके बाद फिर से कहानी प्रेजेंट में आती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि फुग्गा ये सारी कहानी सबको सुना रहे थे और वो कहते हैं कि आनंद कुमार ने सिर्फ उनके कोचिंग में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स के ही नहीं बल्कि उनके साथ साथ उन स्टूडेंट्स के फैमिली और ना जाने कितने सारे लोगों की ज़िंदगी सुधारी है और जिसका एक एग्जाम्पल वो खुद ही है। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही ख़त्म हो जाती है।